नमस्कार दोस्तों, मैं bhupendra mishra स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी को छत्तीसगढ़ के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न बताऊंगा। क्वेश्चंस के लेवल इस वीडियो में मैंने थोड़ा सा सिंपल रखा है, तो जो भी जितने सारे क्वेश्चंस हैं, अगर आप लोग इतने सिंपल सिंपल क्वेश्चन को अगर नहीं बना सकते हो तो समझ जाइए कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत है। इस वीडियो में मैं जो टॉपिक्स को कवर कर चुका हूं, जैसे छत्तीसगढ़ के सड़क एवं यातायात, उससे रिलेटेड सिंपल सिंपल क्वेश्चन देखेंगे, छत्तीसगढ़ के पर्वत पठार पर आधारित सिंपल क्वेश्चन देखेंगे, और छत्तीसगढ़ के वन एवं अभ्यारण्य और जो वन्य जीव हैं उस पर आधारित हम लोग सिंपल सिंपल क्वेश्चन मेनली इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए, सबसे पहला जो हमारा प्रश्न है वो है छत्तीसगढ़ में प्राकृतिक एवं योग विज्ञान महाविद्यालय कहाँ पर स्थित है? आपके पास ऑप्शन है बगीचा, मैनपाट, नागपुरा या पेंड्रा। ठीक है, मैनपाट को क्या कहते हैं? छत्तीसगढ़ का शिमला कहते हैं। कहाँ पर है ये? अंबिकापुर में है। इस चीज़ को याद रखिएगा। इसका इसका मतलब ये नहीं कि इसका आंसर मैनपाट होगा। जो इसका सही उत्तर है दोस्तों वो है नगपुरा। क्या चीज़? नगपुरा इसका सही उत्तर है। और जो श्री महावीर नेचुरल प्राकृतिक एंड योगा जो है विज्ञान महाविद्यालय है, ये छत्तीसगढ़ का प्राकृतिक एवं योग महाविद्यालय है। ठीक है, और मेनली ये जो नागपुरा है वो कहाँ पर है? दुर्ग छत्तीसगढ़ में है। अगला प्रश्न देखते हैं हम सभी दोस्तों, छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से किस स्टेशन जो है, कौन सा मतलब स्टेशन है वो सबसे लंबा रेलवे स्टेशन है, ये प्रश्न कहता है। ऑप्शन है दुर्ग जंक्शन, दुर्ग जो कि छत्तीसगढ़ का शिक्षा के मामले में सबसे अग्रणी जिला है, रायपुर जो कि छत्तीसगढ़ की राजधानी है वहाँ का प्लेटफॉर्म, या अंबिकापुर, अंबिकापुर छत्तीसगढ़ का सबसे स्वच्छ शहर माना जाता है वहाँ का रेलवे स्टेशन, या बिलासपुर छत्तीसगढ़ का जो हाई कोर्ट है वो कहाँ पर है? बिलासपुर में ही है। तो इसको न्यायिक राजधानी भी कहा जाता है बिलासपुर को। इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? तो इसका सही उत्तर है आपका बिलासपुर। बिलासपुर का जो रेलवे स्टेशन है वो सबसे लंबा रेलवे स्टेशन है। अगला प्रश्न देखते हैं हम सभी, छत्तीसगढ़ में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? कई बार इसको एग्जाम में पूछा हुआ है दोस्तों। इसको एग्जाम और क्या बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे। ठीक है, साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। और इसका मुख्यालय कहाँ पर, ये आपसे क्वेश्चन पूछा है, रायपुर में है, बिलासपुर में है, दुर्ग में है, या क्या बोलते हैं कोरबा में है। तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों ये हो जाएगा आपका बिलासपुर। कहाँ पर है? बिलासपुर में है। एक चीज याद रखना है, इसको कई बार एग्जाम पूछता है कि साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे इसको बनाने का घोषणा कब किया गया था, तो 1998 में इसको बनाने का घोषणा किया गया था। ठीक है, बिलासपुर को दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय बनाने का घोषणा कब हुआ है? उन्नीस सौ अंठानवे में। और ये बना कब था, कई बार एग्जाम में ये भी पूछता है, तो 1 अप्रैल को बना था, 1 अप्रैल सन 2003 को। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, 1 अप्रैल सन 2003 को क्या था, साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय अपना बिलासपुर बना था।
कई बार एग्जाम पूछता है कि भारत के कौन से नंबर का ये रेलवे जोन है, तो सोलहवें नंबर का रेलवे जोन है, ये भी याद रखिएगा। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, ठीक है। अगला है हमारा जो प्रश्न, छत्तीसगढ़ में पहली बार जो रेलवे स्टेशन किस स्थान पर चला था बोले, या तो फिर छत्तीसगढ़ में सबसे पहला जो रेलवे स्टेशन है वो कौन सा है, ये आपका प्रश्न है। ऑप्शन है राजनांदगांव, बिलासपुर, रायपुर या रायगढ़। तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका राजनांदगांव। देखिए राजनांदगांव में क्या था, 1880 में, सन सन भी कभी कभी पूछता है एग्जाम में, तो सन याद रखिएगा, 1880 में नागपुर से, नागपुर और राजनांदगांव किसके किसके बीच में, राजनांदगांव और नागपुर के बीच में छत्तीसगढ़ में पहली बार रेलवे स्टेशन चला था, ठीक है। ये एग्जाम में पूछता है कई बार। अगला प्रश्न देखते हैं हम सभी, स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो देखिए स्वामी विवेकानंद जो है हवाई अड्डा है हमारे छत्तीसगढ़ की जो राजधानी है नया रायपुर, वहाँ पर स्थित है हवाई अड्डा, स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, छत्तीसगढ़ का एकमात्र निजी हवाई पट्टी कहाँ पर है? ये आप सभी को जो मैं पिछला वीडियो बताया था उसमें बताया हूँ कि जो जिंदल हवाई अड्डा है रायगढ़ में जो है वो छत्तीसगढ़ का अभी एकमात्र निजी हवाई पट्टी है। अगला प्रश्न देखते हैं हम सभी, छत्तीसगढ़ का एकमात्र नौका विहार किस नदी में है? तो इसको भी आप सभी को बता चुका हूं मैं, किस नदी पर है ये, शबरी नदी पर है, ठीक है। जो सुकमा का जो कोंटा वाला एरिया है, कोंटा से लेकर के आंध्रा का जो कुनावरम है वहां तक टोटल 36 किलोमीटर लंबा नौका विहार होता है। यहाँ पर एक्चुअल में जो सामान है, माल वाल है, खास करके जो दंतेवाड़ा का जो एनएमडीसी वाला जो क्षेत्र है, बचेली, बैलाडीला और किरंदुल, वहाँ से जो लौह अयस्क है इसी नौका विहार के द्वारा क्या किया जाता है, आंध्रा पहुंचाया जाता है। कभी कभी एग्जाम में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ से ये भी पूछ लेता है, छत्तीसगढ़ की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो महानदी है। और छत्तीसगढ़ में बहने वाली सबसे लंबी नदी पूछता है तो कौन सी है? शिवनाथ नदी है। और बस्तर की जीवन रेखा किसको बोला जाता है? तो इंद्रावती को बोला जाता है। और इस इंद्रावती नदी पर ही भारत का नियाग्रा या छत्तीसगढ़ का सबसे चौड़ा वाटरफॉल बोल दे या भारत का सबसे चौड़ा वाटरफॉल बोल दे चित्रकूट, वो इंद्रावती नदी पर ही स्थित है। इन सारे पॉइंट्स को याद रखना। आप सभी मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा कि चित्रकूट का चौड़ाई कितना है, चित्रकूट वाटरफॉल जो है उसकी चौड़ाई कितनी है। अगला प्रश्न है हमारा, छत्तीसगढ़ में रायपुर हवाई पट्टी के अलावा और कितनी हवाई पट्टियां हैं? ठीक है, अगर इंक्लूड कर लो आप सभी रायपुर हवाई पट्टी, तो उसके साथ साथ और कितनी हवाई पट्टियां हमारे छत्तीसगढ़ में हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों नौ। हमारे छत्तीसगढ़ में टोटल कितनी हवाई पट्टियां हैं? नौ हैं। इसका पूरा का पूरा मैंने डिटेल जो छत्तीसगढ़ का यातायात और परिवहन वाला वीडियो बनाया है उसमें बताया हूँ, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा, छत्तीसगढ़ बिलासपुर रेलवे जोन की स्थापना कब हुई थी? तो आप लोगों को थोड़ा देर पहले बता दिया हूँ, एक अप्रैल सन 2003 को क्या हुआ था, बिलासपुर रेलवे जोन बना था, सोलहवें नंबर का भारत का रेलवे जोन है ये।
अगला प्रश्न है हमारा, छत्तीसगढ़ में कुल कितने राजकीय राजमार्ग हैं? ठीक है, राजकीय राजमार्ग छत्तीसगढ़ में कुल कितने हैं ये आपसे पूछा है, तो ऑप्शन है सत्रह, बीस, पच्चीस या सत्ताईस। ठीक है, ये राजकीय नहीं लिखा है, एक्चुअल में ये राष्ट्रीय है। ठीक है, इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा, राष्ट्रीय, ठीक है, एनएच नेशनल हाईवे की बात कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ में कुल कितने नेशनल हाईवे हैं तो वो कितना है, सत्रह है। ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा, हमारे छत्तीसगढ़ में टोटल सत्रह नेशनल हाईवे हैं और अगर आपको राजकीय पूछ ले तो उसकी संख्या कितनी है, सत्ताईस है। राजकीय बोलेगा तो उसकी संख्या कितनी है, सत्ताईस है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा प्रिंट मिस्टेक है, ये मैंने जो बनाया है ये किसके लिए बनाया है, राष्ट्रीय के लिए बनाया है। राष्ट्रीय कितना है, सत्रह है। और इसमें से कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स बनते हैं। छत्तीसगढ़ का सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है, एन एच थर्टी है। इसकी लंबाई पूछता है कभी कभी, कितना है, छः सौ छत्तीस किलोमीटर है। कितना है इसकी लंबाई, छः सौ छत्तीस किलोमीटर है। ठीक है, छः सौ छत्तीस किलोमीटर आप सभी याद रखिएगा। अगला इससे एक क्वेश्चन बनता है कि छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा नेशनल हाईवे कौन सा है, तो N H one sixty three A. क्या है, N H one sixty three A, जो कि गीदम को दंतेवाड़ा से जोड़ता है, वो क्या है, छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा नेशनल हाईवे है। ठीक है, अगला है निम्नलिखित में निम्न छत्तीसगढ़ के निम्न में से किस भाग में कन्हार बेसिन है? जैसा कि आप सब जानते होंगे कन्हार जो है छत्तीसगढ़ के किधर है, उत्तर में है। किधर है, उत्तर में है। और एक्चुअल में किधर, किस एरिया में रहता है आपका, सरगुजा साइड का, सॉरी जो जशपुर साइड का एरिया है उधर। तो वो एरिया क्या हो जाएगा, उत्तर पूर्वी सीमा भाग। किधर हो जाएगा, उत्तर पूर्वी सीमा भाग। तो छत्तीसगढ़ के निम्न में से किस भाग में कन्हार बेसिन है, तो इसका आ जाएगा उत्तर पूर्वी सीमा भाग में। अगला प्रश्न है छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे ऊंचा भाग कौन सा है? ठीक है, तो इसको आप सभी जानते होंगे, छत्तीसगढ़ का जो सबसे ऊंची चोटी है, कई बार एग्जाम में उसको पूछ लेता है, कौन सा है, गौरालाटा। छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, गौरालाटा है। और वो किसका भाग है, तो सामरी पाट का भाग है। ठीक है, तो ये इन फैक्ट्स को आप सभी याद रखिएगा। आप सभी मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा जो गौरालाटा है उसका हाइट कितना है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं हम सभी, दलहा पहाड़ किस जिले में स्थित है? तो दलहा पहाड़ जो है छत्तीसगढ़ का सबसे गर्म स्थान बोलो चांपा, वहां पर दलहा पहाड़ स्थित है। अगर जिला पूछ लेगा तो कौन सा जिला आ जाएगा आपका, जांजगीर-चंम्पा जिला आ जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, रायगढ़ जिले के सिंघनपुर किस लिए प्रसिद्ध है? तो रायगढ़ जिले का जो सिंघनपुर है और जो कबरा पहाड़ भी बोल सकते हो रायगढ़ का, ये सब एक्चुअल में शैल चित्रों के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है? शैल चित्र के लिए। अगला प्रश्न है गड़िया पहाड़, ये एक बार पीएससी में पूछा हुआ प्रश्न है कि गड़िया पहाड़ कहाँ पर है। तो आप सभी अगर कांकेर आओगे तो कांकेर बस स्टैंड के जस्ट सामने में ही गड़िया पहाड़ है और गड़िया पहाड़ में ही गड़िया महोत्सव भी होता है, इस चीज़ को भी याद रखिएगा। तो ये कहाँ पर है? एक्चुअल में कांकेर में है, जस्ट कांकेर के बस स्टैंड के सामने ही आपको देखने को मिल जाएगा ये। अगला प्रश्न है हमारा, छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक क्षेत्रों का विस्तार किसका है?
छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक क्षेत्रों का विस्तार किसका है? दक्कन ट्रैप का, कड़प्पा ट्रैप का, धारवाड़ क्षेत्रों का या अवर्गीकृत रावेदार चट्टानों का। देखो इसमें आर्कियन सेल समूह के बारे में बात नहीं किया है। अगर आर्कियन बोलता तो उसका उत्तर क्या हो जाता? आर्कियन आ जाता। आर्कियन के बाद कौन सा है? कड़प्पा। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या आ जाएगा? कड़प्पा ट्रैप का। अगला है छत्तीसगढ़ राज्य की किस दिशा में मैकल श्रेणी स्थित है? अगर आप सभी छत्तीसगढ़ का नक्शा अपने माइंड में याद करोगे तो हमारा छत्तीसगढ़ कुछ इस प्रकार से है, ठीक है, ये हमारा लगभग इस प्रकार से छत्तीसगढ़ है। तो मैकल श्रेणी कहाँ पर है दोस्तों? इधर है। किधर है? इस साइड में है। तो ये कौन सा एरिया आता है? पश्चिम। कौन सा एरिया है ये? पश्चिम एरिया है। तो किधर है ये? पश्चिम में है, इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है छत्तीसगढ़ के किस जिले में तेलिन घाटी स्थित है? अगर आप सभी केशकाल घाट से गुजरे होंगे तो केशकाल घाट में तेलिन माता का मंदिर है, ठीक है। तो वहीं पर क्या है, एक तेलिन घाट भी है। तो तेलिन घाट कहाँ पर है? एक्चुअल में कोंडागांव में है, और कोंडागांव में भी कहाँ पर है? तो केशकाल घाट में है। अगला है छत्तीसगढ़ में किस शैल समूह का विस्तार कम है? ये क्या लिखा है? कम लिखा है, कम नहीं है, कम है, ठीक है। इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा, ये क्या है? कम लिखा है, कम है। आर्कियन तो सबसे ज्यादा है, उसके बाद आपका आता है क्या? कड़प्पा शैल समूह, उसके बाद फिर आता है क्या? गोंडवाना शैल समूह, और सबसे कम कौन सा है? विग्नेय शैल समूह। छत्तीसगढ़ में सबसे कम कम सा है विग्नेय शैल समूह है। अगला प्रश्न है अलबक्का पहाड़ी कहाँ स्थित है? ये भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। ये कहाँ पर है दोस्तों? ये है आपके बीजापुर में। कहाँ पर है ये? बीजापुर में है, इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है गोमर्दा अभ्यारण्य छत्तीसगढ़ के किस जिले में है? तो ये है आपके रायगढ़ में। कहाँ पर है ये? रायगढ़ में है। अगला प्रश्न देखते हैं हम सभी, छत्तीसगढ़ में वन्य जीव अभ्यारण्य की संख्या कितनी है? ये भी कई बार एग्जाम पूछता है कितना है, तो 11 है। 11 का 11 को याद करने के लिए मैं ट्रिक बता चुका हूँ, अगर आप सभी ने पिछला वीडियो नहीं देखा होगा तो उसको जाके देख लेना। और कभी कभी एग्जाम पूछता है छत्तीसगढ़ में जो राष्ट्रीय उद्यान है उनकी संख्या कितनी है, तो 3 है। तीनों का नाम क्या है? एक है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, एक है संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान जिसका अभी नाम बदल दिया गया है, गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया है, और एक है क्या? कांकेर घाटी राष्ट्रीय वन उद्यान, ठीक है। टोटल छत्तीसगढ़ में 3 राष्ट्रीय उद्यान है। अगला है सीता नदी वन जीव अभ्यारण्य किस जिले में है? तो इसका उत्तर आ जाएगा आपका धमतरी। सीता नदी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? धमतरी में है। अगला प्रश्न है तमोर पिंगना अभ्यारण्य किस जिले में है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका सूरजपुर। अगला प्रश्न है पामेड़ और भैरमगढ़ अभ्यारण्य किस जिले में है? तो आपके बीजापुर में ही है ये, इसको भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कुटरू अभ्यारण्य या कुटरू गेम सेंचुरी बोला जाता है किस जिले में स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों बीजापुर। अगला है अचानकमार वर्ग अभ्यारण्य के मध्य में कौन सी नदी गुजरती है, ठीक है, या कौन सी नदी वहां से बहती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका मनियारी नदी। कौन सी नदी? मनियारी नदी हो जाएगा।
अगला है, छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं? तो आपको थोड़ा देर पहले बता चुका हूँ, तीन आएगा इसका उत्तर। अगला प्रश्न है, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान में, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान से कौन सी नदी गुजरती है? ठीक है, तो अगर इंद्रावती नाम बोला है तो वहाँ से इंद्रावती से कौन सी नदी गुजरेगी? इंद्रावती नदी। आपका बीजा, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? बीजापुर में है, और बीजापुर से तो होकर के अपना इंद्रावती गुजरती है, तो इसका सही उत्तर क्या आ जाएगा? इंद्रावती आ जाएगा। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के किस जिले में कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? ठीक है, तो इसका सही उत्तर आ जाएगा आपका बस्तर। कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान जहाँ पर कुटुमसर गुफा, तीरथगढ़, ये सारा का सारा चीज़ है, वो क्या है? बस्तर में है। और छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान भी इसको कहा जाता है, कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान को। ठीक है, आज का वीडियो यहीं तक था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करेगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करेगा दोस्तों। और हाँ, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल bhupendra mishra को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.